नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चेनल में दोस्तों आज किस वीडियो में आपको बताऊंगा कि WhatsApp की बैक्ग्राउंड में आप अपनी फोटो को कैसे लगा सकते हैं दोस्तों जब हम अपने WhatsApp यूज़ करते हैं और उसमें हम चैटिंग करते हैं तो आज किस वीडियो का अपलाश्य तक वाज किजिएगा इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि उस वाइट बैक्गराउंड के जगा आप अपनी फोटो या फिर आप कोई और वैक्गराउंड क इसे लगा सकते हैं इसके लिए आते हैं बैक और यहां पर आपको क्लिक करना होगा इस तीन लाइन पर और इस तीन लाइन पर क्लिक कर देने के बाद आप क्लिक कीजिएगा सेटिंग्स पर यहां पर अब दोस्तों यहां पर आपको क्लिक करना होगा चैट्स पर यहां पर तो यहां पर आपको चार ऑप्शन मिलते हैं अपने बैक्ग्राउंड को चेंज करने के लिए अपने बैक्ग्राउंड बदलने के लिए यहां पर आप ब्राइट वाल पेपर सेलेक्ट कर सकते हैं यहां पर आपको वाट्सेप के तरफ से कुछ बैक्ग्राउंड मिल जाते हैं तो यहां पर आप इसे जो भी यूज करना चाहिए आप यहां पर किलिक करके इसे यूज कर सकते हैं इसी तरह से आप कोई भी बैक्ग्राउंड को यहां से आप सेलेक्ट करके और आप क्लिक कीज़ेगा है यहां पर सेट वाल पेपर पर तो आपकी WhatsApp की बैक्ग्राउंड चेंज हो जाएगी यहां से हम आते हैं back और इसी तरह से आप अगर dark background इसी करना चाहिए ऑप दार्क बैक्ग्राउंड उज़ कर सकते हैं दोस्तों यहां पर बात करने मला है कि आप आप अपने background में अपना खुद का photo कैसे लगा सकते हैं तो यहां पर आप क्लिक कीज़ेगा my photos पर और यहां पर आपकी phone की gallery open हो जाती है तो यहाँ से आप कोई भी image को select कर लिजेगा यहाँ पे all photo पर click किजेगा तो आपकी phone की gallery में जो भी photo होंगी वो यहाँ पर आ जाती हैं यहाँ से आप अपनी photo को select कर लिजेगा फर example के लिए मैं इस photo को select कर ले रहा हूं और इसके बाद हम क्लिक कराऊ set wallpaper पर यहाँ पर अब यह वाल पर हमारा यहां से से हो जाता है तो यहाν से हम आते हैं बैग और अपने चैट को ओपें करके देखते हैं तो दखी यह हमारा बाइग्ग courts ऐस तरह से दिखेगा यहां पर आपका फोटो फेस्बूक ग्रूप में और इसे सिंपल सिंपल वीडियो में अपने चैनल पे लेके आते रहतों तो आप मेरे चैनल को जूरू सस्क्राइब कीजिएगा मिलते एक ने वीडियो में तो तक क्लिपने ठ्याल रखियेगा बाई